अगा आएक परेक्रिशना जैस्रीराम रामनौनी की सभी को हर्दिक शुब्ध कामना हैं जब रामनौनी आती है तब हम बगवान श्रीराम को याद करते हैं उनको प्रणाम अरपन करते हैं और करना भी चाहिए तो रामनोमी के इस शुब अउसर पर परवगु रामचंदर जीप के प्रसंद करने के लिए उनका आश्रिवात पाने के लिए हम कुछ प्रार्थना उन्हें अरपन कर सकते हैं आईए देखते हैं कौन सी प्रार्थना है जो प्रवुरामचंद्र पसंद करते हैं आपदाम अपहर्तारम दातारम सर्वसंपदाम लोकाभिरामम स्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम आपदाम अपहर्तारम हम जीवन में बहुत सारी आपदाओं से जाते रहते कई सारी आपदाएं हमारे जीवन में होती है जब हम प्रभुराम चंदर जी को शरण जाते हैं तो प्रभुराम सारी आपदाओं को हरण कर लेते हैं हमारे और किवल उतना ही नहीं दातारम सर्वसंपदाम आपदाओं को छीन लेते हैं और सर्वसंपदाओं को प्रदान करते हैं तो सारी संपदाएं वो प्रदान करते हैं और खास करके भगवत प्रेम की संपदा प्रदान करते हैं इसलिए प्रभुराम चंदर जी कहते हैं कि एक बार भी कोई वक्ति यदि शरणागत हो जाता है प्रभु राम चंदर जी को और कहता है कि है राम मैं आपका हूँ भगवान कहते हैं कि उसे मैं अभः प्रदान करता हूँ तो ये भी एक संपदा है अभः रुपी संपदा और इस जन्ममृत्ति के संसार से चूटने के लिए प्रभु राम चंदर जी अपना नाम की संसार में छोड़के गए है वो भी एक सबसे बड़ी संपदा है और आपदाओं को उन्होंने दूर की आपनी लीला सवय में सुगृ आपदा में थे उनकी आपदा दूर की और उन्हें संपदा प्रदान की उनके लिए लौंके प्रति बहुंति प्रदान की लोगा भी राम्म स्री याम उह सारे लोगों के मन को लुद हने वाले प्रसंद करने ने वाले यह स्री राम भारत में लेखें विश्म में में сосच हर कोई विक्ति प्रचराम च alltid को जानता है और उनके प्रति आकर्शित हो जाता है लो तो इस श्लोक को हमें दोहरणा चाहिए याद करना चाहिए श्लोक इस प्रकार से पुनाए एक बार आप दाम पहरतारं दातारं सर्वसंपदाम लोका भिरामं श्री रामं भूयो भूयो नमाम्मेहम बहुत-बहुत धन्यवां हरे कृष्णा जैश्री राम